नमस्कार, अगर आप अंतरजनपदीय म्यूचुअल ट्रांसफ़र की आस लगाए बैठे थे तो आपके लिए एक खुशखबरी है। अगर आपका अंतरजनपदीय ट्रांसफ़र नहीं हो पाया है और आपने कोई म्यूचुअल साथी खोजा है तो वेबसाइट शुरू हो गई है। आइए अंतरजनपदीय पारस्परिक स्थानांतरण के लिए ऑनलाइन आवेदन कैसे करेंगे उसको हम जानते हैं। लेकिन उसके पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि बेसिक शिक्षा संबंधी हर खबर आपको यहाँ मैं सबसे पहले उपलब्ध कराने की कोशिश करता हूँ। आइए सबसे पहले हम कोई भी वेब ब्राउज़र ओपन करेंगे। एड्रेस बार में inter district transfer dot U P S D C dot G O V dot in enter करेंगे। वेबसाइट हमारे खुल गई। अब यह देखिए पारस्परिक अंतरजनपदीय स्थानांतरण, इस पर हम क्लिक करेंगे। दूसरा पेज हमारा ओपन हो गया दूसरी विंडो में। अब हम पारस्परिक अंतरजनपदीय स्थानांतरण पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आप मानव संपदा आईडी डालेंगे, अपनी मानव संपदा में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर डालेंगे, कैप्चा एंटर करेंगे, जनरेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे। ओटीपी हमारे मोबाइल नंबर पे आ गई है। अब हम ओटीपी भरेंगे, प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। अब बाएं हाथ पर फिल प्रिंट रजिस्ट्रेशन, इस पर हम क्लिक करेंगे। आवेदन प्रक्रिया हेतु तो आवश्यक निर्देश एवं घोषणा, इसको हम देख लेंगे। पहचान पत्र का प्रकार, वोटर आईडी कार्ड होना चाहिए, पैन कार्ड होना चाहिए, ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए, बैंक पासबुक होना चाहिए जो जिसमें फोटो हो। आपको 20 केबी का करना है, 20 केबी से अधिक का नहीं होना चाहिए, जो कि जेपीईजी या फिर जेपीजी फॉर्मेट में हो। और जो आप अपनी फ़ोटो स्कैन करेंगे वह भी जेपीईजी जेपीजी फॉर्मेट में हो और अधिकतम 20 केबी का हो। जो आप अपना हस्ताक्षर स्कैन करेंगे वह भी अधिकतम 20 केबी का होना चाहिए और जेपीईजी और जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए। अब हम घोषणा के इस बॉक्स पर टिक करेंगे। I agree आ गया, हम इस पर क्लिक करेंगे। अब इसमें देखिए, अध्यापकों के शैक्षिक सत्र 2023-24 हेतु पारस्परिक अंतर्जनपदीय स्थानांतरण आवेदन पत्र हमारा ओपन हो गया है। अब नीचे हमको इंफॉर्मेशन फॉर्म मानव संपदा पोर्टल, मानव संपदा पोर्टल से जितनी भी सूचनाएं हैं वह हमको इसमें दिखा रहा है, जिसमें हमारा तैनाती का जनपद है, सेवा का संवर्ग है, कार्यरत विद्यालय है, नाम है, जन्मतिथि है, कैडर है, मानव संपदा आईडी है, पता है, इत्यादि सारी जानकारी आपकी मानव संपदा संबंधित इसमें शो हो रही है। अब हम फॉर्म को भरते हैं। इनपुट्स, भर्ती का स्रोत, आपकी भर्ती किसमें हुई है आप उसको चुनेंगे।
मान लीजिए मैं 16,448 का सहायक अध्यापक हूँ तो मैं इसको चुनूंगा। अगर पदोन्नति हुई है तो हाँ भरेंगे, तो यहाँ पर हमको तारीख भी देना पड़ेगा। अगर पदोन्नति नहीं हुई है तो हम नहीं भरेंगे, तो हमको यहाँ पर तारीख नहीं देना पड़ेगा। मेरे केस में नहीं है तो हम आगे बढ़ते हैं। सेवा से संबंधित कोर्ट केस, अगर जिस भर्ती में आप आपकी नियुक्ति हुई है अगर उस पर कोई कोर्ट केस है तो आप यस भरेंगे, फिर वाद संख्या आप यहाँ भरेंगे। अगर कोई कोर्ट केस नहीं है तो आप नो भरते हुए अगले कॉलम को भरेंगे। अब आप किन तीन जनपदों में जाना चाहेंगे उनकी वरीयता सूची आप यहाँ पे भरेंगे। पहले विकल्प के अनुसार जिस जनपद में आप जाना चाहें उसमें भरेंगे। मान लीजिए मैं अमेठी भरता हूँ, दूसरे जनपद में मान लीजिए मैं बलिया भरता हूँ, तीसरे जनपद में मान लीजिए मैं बांदा भरता हूँ। फोटोयुक्त पहचान पत्र, जैसा कि ऊपर मैंने बताया है 20 के बी से अधिक का नहीं होना चाहिए। Voter voter ID card, driving licence, PAN card, bank passbook हो सकता है। मैं यहाँ पैन कार्ड को सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ पे जो भी पैन नंबर होगा उसको हम यहाँ पे भरेंगे। फोटोयुक्त पहचान पत्र अपलोड करें। जो हमारा पैन कार्ड होगा उसको हम यहाँ पर अपलोड कर देंगे और यहाँ पर स्वयं की नवीनतम फ़ोटो अपलोड करेंगे। मान लीजिए मैं अपनी फ़ोटो को अपलोड करता हूँ, चूज़ फाइल पर क्लिक करता हूँ। जहाँ पे आपने फ़ोटो रखा होगा उस उसको चुन लीजिए। मान लीजिए इस फ़ोटो को मैं मुझे अपलोड करना है, ये मेरी फ़ोटो है, इसको मैं अपलोड कर देता हूँ और घोषणा के इस बॉक्स पर हम टिक का निशान लगा देंगे और स्वयं का हस्ताक्षर भी हमको अपलोड करना है जो कि 20 के बी से अधिक का नहीं होना चाहिए, जो जे पी ई जी फॉर्मेट में हो। और हम अपने हस्ताक्षर को अपलोड करते हैं। अब यहाँ पर कैप्चा भरने के बाद हम फाइनल सबमिट कर सकते हैं। एप्लीकेशन के रजिस्ट्रेशन का प्रिंट आउट यहाँ से हम ले सकते हैं। बेसिक शिक्षा विभाग पारस्परिक अंतर जनपदीय स्थानांतरण संबंधी यह थी एक विशेष वीडियो। अगर आपको कोई दिक्कत हो, परेशानी हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। फिर मिलेंगे किसी एक नई वीडियो में, तब तक अपना और अपनों का ख्याल रखिएगा।